हेलो डियर स्टूडेंट, आज एक और इम्पोर्टेंट सेशन में आप सभी का स्वागत है। तो स्टूडेंट, आज के सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं एनसीईआरटी क्लास 7th का। इसमें हम लोग science के कुछ चैप्टर को कवर कर रहे हैं। तो आज के सेशन में हम लोग बात करेंगे चैप्टर नंबर 3, जिसका नाम है रेशों से वस्त्र तक। इस चैप्टर को हम लोग पढ़ेंगे और बिल्कुल डिटेल में पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं आप चैप्टर नंबर 3 को और देख लेते हैं इस चैप्टर में क्या क्या दिया गया है। सबसे पहला हमारा हेडिंग है जानतव रेशे, जैसे ऊन और रेशम। तो देखिए, जो रेशे होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। जो रेशे हमारे होते हैं वो हमें दो चीजों से प्राप्त होती है। एक तो हो गए पौधे, पौधों से प्राप्त होने वाले रेशे होते हैं, और दूसरा हमारा हो गया जंतु। तो जो रेशे जो जंतुओं से प्राप्त होते हैं उनको हम लोग बोलते हैं जानतव रेशे। और जो पौधे से प्राप्त होते हैं, जैसे आपका कपास हो गया, इसमें हम लोग कपास रखते हैं, कपास। जूट हो गया, जूट भी क्या होता है, पौधों से प्राप्त होता है, जूट को हम लोग पटसन भी बोलते हैं। और आपका फ्लैक्स हो गया, एक आपका एग्जाम्पल होता है फ्लैक्स, वो भी क्या होता है, पौधों से प्राप्त होता है। तो ये जो तीनों तीनों जो अपने प्लांट है वो क्या करते हैं, रेशे प्रदान करते हैं। और कुछ हम लोग आज जंतुओं के बारे में पढ़ेंगे कि कौन कौन से ऐसे जंतु हैं जो कि हमें रेशे प्रदान करते हैं, जिससे हम लोग स्वेटर वगैरह बनाते हैं। चलिए शुरू करते हैं सेशन को और पढ़ लेते हैं ऊन के बारे में। तो देखिए, यहाँ पे दिया गया है कि जो भेड़ होती है, बकरी, याक और कुछ अन्य जंतुओं से ऊन प्राप्त होता है। तो देखिए, जो ऊन होता है वो जंतुओं से ही प्राप्त होता है। हमें याद रखना है, जो ऊन होता है वो पौधों से प्राप्त नहीं होता है। पौधों से क्या प्राप्त होता है, जैसे कागज हो गया तो वो पौधे से प्राप्त होता है, बाकी जो रेशे होते हैं वो होता है। लेकिन ऊन की हम लोग बात करें तो ऊन जो होता है वो जानवरों से ही प्राप्त होता है। ऊन प्रदान करने वाले इन जंतुओं के शरीर बाल से ढके होते हैं। इन बाल बाल इन जंतुओं को गर्म रखते हैं। तो जितने भी जानवर हम लोग पढ़ेंगे आगे चल के, जितने भी जानवर होते हैं सबके जो शरीर होते हैं वो बालों से ढके होते हैं। और उनके शरीर पे बाल क्यों होते हैं, क्योंकि जो बाल होते हैं वो उनको ठंडी से बचाते हैं। आगे है कि ऊन इन रोएदार रेशों से प्राप्त की जाती है। तो जो जानवरों के जो बॉडी पे जो रोए होते हैं, जो जानवरों के बॉडी पे जो रोए होते हैं उनसे ही क्या होता है, ऊन प्राप्त होता है, रेशा प्राप्त होता है। दिया गया है भेड़ के बारे में, हमारी ही तरह भेड़ की रोएदार त्वचा पर दो प्रकार के रेशे होते हैं। जैसे हमारी त्वचा होती है तो उस पर रेशे होते हैं, उसी प्रकार जो भेड़ होती है उसके जो बॉडी होती है उस पर दो प्रकार के रेशे पाए जाते हैं। कौन कौन से हैं, तो देखिए, एक है दाढ़ी के रूखे बाल। जो जो भेड़ होता है, सपोज करिए जो फिगर है वो भेड़ का फिगर है, तो यहाँ पे क्या है, जो दाढ़ी के इसके बाल होते हैं कुछ इस प्रकार से, वो क्या होता है, रूखे होते हैं। और दूसरा है कि त्वचा के निकट अवस्थित तंतु रूपी मुलायम बाल। तो देखिए, ये तंतु रूपी जो मुलायम बाल है इसी का यूज होता है रेशा बनाने में। तो ये आपका जो होता है वो बॉडी पे होता है। आगे देख लेते हैं, तंतु रूपी जो बाल होता है ऊन कार्तित ऊन बनाने के लिए रेशे प्रदान करते हैं। तो देखिए, जो कार्तित ऊन होती है, क्वेश्चन ये पूछता है, जो कार्तित ऊन होती है वो किस चीज से प्राप्त होता है, तो हम लोग बोलेंगे भेड़ से प्राप्त होता है। और भेड़ में भी जो तंतु रूपी जो बाल होते हैं उनसे प्राप्त होता है।
आगे है भेड़ों की कुछ नस्लों में केवल तंतु रूपी मुलायम बाल ही होते हैं। देखिए जो भेड़ें जनरली होती हैं वो उनके पास दो टाइप के बाल होते हैं, एक दाढ़ी के रूखे बाल होते हैं और एक जो उनके त्वचा के निकट अवस्थित है वो वाले बाल होते हैं। लेकिन हम लोगों ने क्या किया कि कुछ विशेष प्रकार के प्रोसेस हम लोगों ने किया, हाइब्रिडाइजेशन किया, संकरण किया, जिससे हम लोग केवल तंतु रूपी मुलायम बाल ही प्राप्त करने वाले जो ऐसे भेड़ें जो केवल तंतु रूपी बाल ही देते हैं उनको भी हम लोग प्राप्त कर लिए हैं। तो दिया गया है इनके जनकों का विशेष रूप से ऐसी भेड़ों को जन्म देने के लिए चयन किया जाता है। इसका मतलब कुछ ऐसे भेड़ों को हम लोगों ने बना लिया है क्लोनिंग प्रोसेस द्वारा जो केवल तंतु रूपी मुलायम बाल ही देते हैं, जिनके शरीर पर सिर्फ मुलायम बाल हो। हम लोगों ने इसका खोज कर लिया है। पढ़ लेते हैं। तंतु रूपी मुलायम बालों जैसे विशेष गुणयुक्त भेड़ें उत्पन्न करने के लिए जनकों के चयन की यह प्रक्रिया वर्णात्मक प्रजनन कहलाती है। तो देखिए जो वर्णात्मक प्रजनन होती है वो भेड़ों में हो पाया जा रहा है आपका, वो इसका मतलब ये होता है, वर्णात्मक मतलब होता है चूने के प्रजनन कराना। अब जो तंतु रूपी जो मुलायम बाल है अगर वो किसी भेड़ में पाई जा रही है तो उसका जो क्रॉस ब्रीडिंग होता है किसी दूसरे भेड़ से कराई जाती है, तो जो उसके बच्चे के जो बाल होंगे वो भी क्या होंगे, मुलायम बाल होंगे। तो इसी को हम लोग बोलते हैं वर्णात्मक प्रजनन। आगे देख लेते हैं ऊन प्रदान करने वाले जंतु। देखिए यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि ऐसे कौन कौन से जंतु हैं जो ऊन प्रदान करते हैं। तो पहला है याक। यहाँ पे है याक की ऊन तिब्बत और लद्दाख में प्रचलित है। जो तिब्बत और लद्दाख का जो इलाका है वहाँ काफी ठंडी पड़ती है और वहाँ का जो फेमस एनिमल होता है वो होता है याक। याक के बालों से भी ऊन प्राप्त होता है। दूसरा हमारा है बकरी। तो बकरी के बालों से भी ऊन प्राप्त होता है। देखिए जो बकरी होती है उसमें एक अंगोरा बकरी है, क्या नाम है, अंगोरा। उससे क्या होता है, अंगोरा नामक ऊन प्राप्त होता है जो कि काफी सॉफ्ट होते हैं। तो ये आपकी बकरी हो गई। आगे देख लेते हैं, देखिए आगे दिया गया है अंगोरा ऊन को अंगोरा नस्ल नस्ल की बकरियों से प्राप्त किया जाता है जो जम्मू एवं कश्मीर पहाड़ी क्षेत्रों में पाई जाती है। तो जो अंगोरा ऊन है वो किससे प्राप्त की जाती है, जो बकरी होती है उससे। तो पूछ सकता है कि अंगोरा क्या है, तो हम लोग बोलेंगे बकरी की एक नस्ल है। देखिए जो अंगोरा होता है वो एक खरगोश की भी नस्ल है और उससे भी क्या होता है, हम लोग ऊन प्राप्त करते हैं। जो खरगोश के बाल होते हैं उससे भी ऊन बनाया जाता है। लेकिन यहाँ पे बकरी दिया गया है तो हम लोग बकरी को पढ़ेंगे और अपने दिमाग में ये भी रखेंगे कि जो अंगोरा नाम का जो नाम है वो एक खरगोश का भी नाम है, खरगोश की प्रजाति का भी नाम है। और ये बकरी कहाँ पाई जा रही है, तो जम्मू और कश्मीर में पाई जा रही है। आगे है कश्मीरी बकरी की त्वचा के निकट मुलायम बाल, जिसको हम लोग फर बोलते हैं, फर होते हैं, इनसे बेहतरीन सालें बनाई जाती हैं जिन्हें हम लोग पश्मीना शॉल बोलते हैं। तो देखिए जम्मू कश्मीर और लद्दाख के इलाके में पश्मीना शॉल बहुत फेमस होती है और ये बकरियों के बाल से बनाई जाती है, पश्मीना बकरी के बाल से बनाई जाती है। और ये जो बाल होते हैं वो काफी पतले होते हैं और जो पश्मीना शॉल जो होती है वो हाथों से बुन के बनाए जाते हैं, इसलिए बहुत महंगे होते हैं।
और देखिए जो ये इनके जो बाल होते हैं वो हम लोग तीन चार बाल जब मिला देंगे ना तो हम लोग के बाल की मोटाई का एक बाल बनता है। अगर इन तीनों को चारों को मिला दिया जाए तो इनकी जितनी मोटाई होगी वो हमारे बाल के एक बाल की मोटाई होती है। मतलब ये कितने महीन होते हैं, कितने पतले होते हैं। तो ये देखिए याक का फिगर दिया गया है यहाँ पे, और यह है अंगोरा बकरी और ये है नॉर्मल बकरी। आगे देख लेते हैं। आगे है ऊंट के शरीर, ऊंट के शरीर के बालों का भी उपयोग ऊन के रूप में किया जाता है। देखिए अब ऊंट जो है उसके भी शरीर पर जो बाल होते हैं उसका भी यूज क्या होता है, ऊन के रूप में होता है। तो हम लोग याद रखेंगे कि जो ऊंट होता है उससे भी रेशे प्राप्त होते हैं, उससे भी ऊन प्राप्त होता है। अगला हमारा जो सबसे अच्छा एग्जाम्पल है वो है दक्षिण अमेरिका में पाया जाने वाला लामा और एप्लेका। तो देखिए जो लामा और एप्लेका है दो एनिमल्स हैं। देखिए यहाँ पे लामा का फिगर दिया गया है और यहाँ पे एल्पेका का। इनसे भी क्या होती है, इनसे भी ऊन प्राप्त होता है। तो ये एग्जाम्पल हम लोग जरूर याद रखेंगे क्योंकि नाम थोड़ा पेचीदा इसका है, तो ये एग्जाम में आपसे पूछ सकता है। और कहाँ पाए जाते हैं, दक्षिण अमेरिका में पाए जाते हैं। किस लिए फेमस है, तो ये ऊन के लिए फेमस है। आगे देखते हैं, आगे है रेशों से ऊन तक। देखिए हम लोगों ने अभी रेशों के बारे में पढ़ा कि जो रेशे होते हैं वो प्लांट से और एनिमल दोनों से प्राप्त होते हैं। आज हम पढ़ रहे हैं जंतुओं से प्राप्त होने वाले रेशों के बारे में। उसमें हम लोगों ने पढ़ा कि जो रेशे होते हैं वो ऊँट से भी प्राप्त हो रहे हैं, बकरी से भी प्राप्त हो रही है, याक के बालों से प्राप्त हो रही है और लामा और एल्पेका नामक जो दो जानवर है उनसे भी प्राप्त हो रही है। तो जो रेशे हैं उनसे अब ऊन किस प्रकार बनती है हम लोग को वो पढ़ना है। रेशों से ऊन बनने तक का सफर हम लोग को पढ़ना है। चलिए अब देख लेते हैं। तो यहाँ पे है कि जब पाली गई भेड़ के शरीर पर बालों की घनी वृद्धि हो जाती है तो ऊन प्राप्त करने के लिए उसके बालों को काट लिया जाता है। इसका मतलब जो भेड़ है या फिर कोई और एनिमल है जिसके बालों पे घनी वृद्धि हो चुकी है, पूरी तरीके से अच्छे ऊन, अच्छे जो बाल है वो प्राप्त हो चुकी है, अब हमें उससे ऊन निकालना है। इसके लिए हम लोग बालों को ट्रिम कर लेते हैं, बालों को कट कर लेते हैं। आगे देखा है रेशों को ऊन में संसाधित करना, स्वेटर बुनने अथवा साल बनाने के लिए उपयोग में की जाने वाली ऊन एक लंबी प्रक्रिया द्वारा उत्पाद होती है जिसमें निम्नलिखित चरण होते हैं। मतलब कई प्रोसेस होती है, उसको हम लोग स्टेप बाय स्टेप पढ़ते हैं और जितने भी स्टेप है बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका सीक्वेंस पूछता है। देख लेते हैं, भेड़ के बालों को त्वचा की पतली परत के साथ शरीर से उतार लिया जाता है। देखिए अब यहाँ त्वचा की पतली परत के साथ उतारने की बात कहा गया है, तो कुछ बच्चों को ये लगेगा कि जब उनकी स्किन की पतली परत ही निकाल लेंगे तो उनको बहुत दर्द होता होगा। तो देखिए ऐसा कुछ नहीं होता है। जो भेड़ होती है उसकी जो त्वचा होती है वो जो ऊपर की त्वचा होती है वो हल्की निर्जीव टाइप की हो जाती है जिसमें जान नहीं रहता है। तो जब वो त्वचा निकलती है तो उनको बहुत अच्छा फील होता है। तो त्वचा के साथ, पतली त्वचा के साथ बालों को निकाल लेते हैं। ये जो प्रोसेस होती है उसको हम लोग कटाई बोलते हैं। और जो भेड़ के बाल उतारने के लिए उसी प्रकार की मशीन का उपयोग करते हैं जैसे नाई द्वारा बाल काटने में। तो देखिए जो नाई होता है आजकल ट्रिमर का यूज कर रहा है, तो बाल जो जो भेड़ों के बाल होते हैं उनको काटने के लिए भी ट्रिमर का ही यूज होता है। तो ये हो गया आपका पहला चरण। दूसरा हमारा है त्वचा सहित उतर, उतारे गए बालों को टंकियों में डालकर अच्छी तरह धोया जाता है। तो क्या करते हैं लोग, धोते हैं उसको, जिससे क्यों धोते हैं, जिससे चिकनाई, धूल और गर्त निकल जाए। देखिए जो भेड़ होता है वो साफ सुथरे फर्श पर तो रहता नहीं है, गंदगी में ही रहेगा, तो उसके बालों में भी कुछ धूल, चिकनाई चिपक चिपके हुए रहते हैं। तो सबसे पहले जो प्रोसेस होती है कि उनको त्वचा सहित उतार करके फिर टंकी में डाल करके उसको धोते हैं, और जो धोने के प्रक्रम होते हैं उसको हम लोग अभिमार्जन कहते हैं। ये जरूरी याद करना है। जो भेड़ों के जो बालों को धोने की जो प्रोसेस होती है उसको हम लोग अभिमार्जन कहते हैं, और जो उनको त्वचा सहित बालों को उतारने की जो प्रोसेस होती है उसको कटाई बोलते हैं। यहाँ है आपका कटाई। आगे है आजकल अभिमार्जन मशीनों द्वारा किया जाता है। देखिए आजकल जितनी भी चीजें होती है वो मशीनीकृत होती चली जा रही हैं, मशीनों से ही अधिकतर काम होते हैं। जो हमारा तीसरा चरण है वो क्या है, अभिमार्जन के बाद छटाई की जाती है। तो किसके बाद, अभिमार्जन के बाद छटाई की जा रही है। रोमिल अथवा रोएदार बालों को कारखानों में भेजा जाता है। मतलब देखिए जो भेड़ें होती है उसमें जो बाल होते हैं, कुछ बाल तो ऐसे होते हैं जो काफी छोटे होते हैं, ग्रो करने वाले होते हैं, कुछ बाल ऐसे होते हैं जो काफी ज्यादा टाइम से उनके बॉडी पर रहते हैं तो बहुत ज्यादा वो मुलायम नहीं रहते हैं, तो उनकी क्या होती है, छटाई होती है। उनको हम लोग अलग अलग करते हैं, जहां विभिन्न गठन वाले बालों को छटा या पृथक किया जाता है। तो तीसरा जो स्टेप होता है वहां पे क्या होता है, कारखानों में जब हम लोग भेज देते हैं तो वहां जो विभिन्न आकार संरचना वाले जो बाल हैं उनको अलग अलग करते हैं। कुछ महीन बाल होते हैं, कुछ बाल महीन नहीं होते हैं, तो उनको अलग अलग करते हैं। आगे है कि अगले चरण में बालों को सुखाया जाता है, परंतु इससे पहले बालों को छोटे छोटे कोमल एवं फूले हुए जो रेशे होते हैं उनको पुनः छांट लेते हैं हम लोग, तो जिसको हम लोग बर बोलते हैं। तो जो छोटे छोटे जो कोमल फूले हुए जो रेशे होते हैं उनको छांट लेते हैं और उन रेशों को बर बोलते हैं। इसके पश्चात रेशों का पुनः अभिमार्जन करके उन्हें सुखाया जाता है। इसके बाद जैसे ही छांट लेते हैं उसको, फिर जो जो रेशे होते हैं उनमें काफी गंदगी रहती है, तो उसका फिर से अभिमार्जन होता है और उसको सुखा लिया जाता है। इस प्रकार प्राप्त उत्पाद ही धागों के रूप में काते जा, जाने के लिए उपयुक्त ऊन होते हैं। अब जब सुखवा लेते हैं उसको तो फिर क्या होता है, उसी से हमें रेशे प्राप्त होते हैं। रेशों की विभिन्न रंगों में रंगाई की जाती है। देखिए रंगाई क्यों करते हैं, क्योंकि जो भेड़ और बकरी हमारी होती है वो सामान्यतः काली होती है, भूरी होती है, सफेद होती है, तो उसकी रंगाई जरूरी है। सपोज करते हैं हमें ग्रीन कलर चाहिए, अगर हमें ग्रीन कलर के चाहिए तो जो हमारे रेशे होते हैं वो ग्रीन कलर तो होते नहीं है, तो उसके लिए हमें रंगाई करनी होती है। आगे देखते हैं जो अंतिम चरण होता है उसको हम लोग रेलिंग बोलते हैं। अब रेशों को सीधा करके सुलझाया जाता है और फिर उसे लपेट कर उन्हें से धागा बनाया जाता है। तो ये जो आपके छह चरण है वो जरूरी है और आपको याद रखना है कि पहला चरण कौन सा था, तो पहला कताई था, दूसरा अभिमार्जन था। तो इस प्रकार से हमें याद रखना है कि कौन कौन से चरण थे। तो फिगर देख लेते हैं, यहाँ पे क्या कर रहा है, एक ये जो भेड़ है इसका ये सर है और इससे हम लोग क्या कर रहे हैं, जो इसके बाल है उसको उतार रहे हैं। उसके बाद टंकियों में अभिमार्जन हो रहा है, मतलब इसको डालकर टंकियों में जो भी प्रोसेस होती होंगी उसके बाद इसको साफ किया जा रहा है, उसके बाद मशीनों द्वारा विभाजन किया जा रहा है और फिर धागा बनाया जा रहा है। तो ये प्रोसेस होती है धागा बनाने तक के। आगे है रेशों को ऊन में परिवर्तित करने के प्रक्रम को निम्न प्रकार से प्रदर्शित किया जा सकता है। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो यही बन जाता है, क्योंकि हम लोग जितना भी चीजें तक पढ़े हैं अगर उनको समराइज करें तो ये आपका सीक्वेंस बनता है। सबसे पहले ऊन की कटाई होती है, फिर अभिमार्जन होता है, फिर छटाई होती है, फिर बर की छटाई होती है। बर मतलब जो बहुत ही महीन बाल होते हैं, बहुत ही सॉफ्ट बाल होते हैं, उनको हम लोग बर बोलते हैं। तो बर की छटाई होती है, फिर अपने मनचाहा रंग को हम लोग यूज करते हैं तो उसकी रंगाई होती है। रंगाई के बाद क्या होती है, रीलिंग होती है। इस सीक्वेंस को याद रखना है क्योंकि क्वेश्चन इस सीक्वेंस से पूछता है। देखिए जो प्रॉब्लम होती है वो यहाँ से होती है, पहले छटाई होती है कि पहले बर की छटाई होती है, तो याद रखेंगे कि पहले छटाई होती है उसके बाद बर की छटाई होती है। तो I hope कि समझ में आ गया होगा। आगे देख लेते हैं। आगे हमारा है कि भेड़ों की कुछ भारतीय नस्लें, इनके बारे में हमें जानना जरूरी है। देखिए क्या होता है कि एग्जाम में नस्ल पूछ देता है, नस्ल का नाम दे देता है और पूछता है किसकी नस्ल है, बकरी की है कि भेड़ की है कि भैंस की है, ऐसे करके क्वेश्चन पूछता है। तो कम से कम हमें नस्ल का नाम पता रहना चाहिए। बाकी वो किसके लिए यूज हो रही है, अगर जिसको याद हो रहा है तो वो करे, नहीं तो फिर छोड़ दे, कोई दिक्कत नहीं है। तो नस्ल का नाम है लोही, रामपुर बुसायर, नाली या फिर नली भी बोल सकते हैं, बाखरवाल। देखिए बाखरवाल जो होता है उसको हम लोग बक्करवाल भी बोलते हैं और बक्करवाल नामक जनजाति इसको इसका पालन पोषण करती है। एक है मारवाड़ी और एक है पाटनवाड़ी। तो पढ़ लेते हैं। देखिए जो लोही होती है अच्छी गुणवत्ता की ऊन होती है, राजस्थान और पंजाब से प्राप्त होती है। रामपुर बुसियार जो होती है वो भूरी ऊन होती है, उत्तर प्रदेश और हिमाचल प्रदेश से प्राप्त होती है। जो नाली होती है वो गलीचे की ऊन होती है और राजस्थान, हरियाणा और पंजाब से प्राप्त होती है। जो बाखरवाल होती है वो ऊनी सालों के लिए होती है और जम्मू कश्मीर से प्राप्त होती है। बाखरवाल मतलब बक्करवाल, ठीक। आगे देख सकते हैं मारवाड़ी। देखिए जो मारवाड़ी होती है वो मोटी होती है और रुक्ष ऊन होती है जो कि गुजरात से प्राप्त होती है। और एक है पाटनवाड़ी जो हौजरी के लिए यूज होती है और गुजरात से प्राप्त होती है। तो आप लोग ये इस टेबल को याद कर लीजिएगा, जरूरी है ये। आगे देख लेते हैं। अब हम पढ़ेंगे रेशम के बारे में। देखिए हम लोगों ने जानता और रेशम में पढ़ा था कि एक ऊन होता है और एक रेशम होता है। तो ऊन के बारे में हम लोगों ने डिटेल में पढ़ा हुआ है कि ऊन क्या होता है, किससे प्राप्त होता है और इसकी प्रोसेस क्या होती है। अब हम लोग पढ़ेंगे रेशम क्या होता है, किस चीज से प्राप्त होता है और इसकी प्रोसेस क्या होती है। रेशम जिसको हम लोग सिल्क बोलते हैं के रेशे भी जानता और रेशे होते हैं। तो जो रेशम होता है वो भी क्या है, जानता और रेशा है, मतलब जंतुओं से प्राप्त हो रहा है। अब किस जंतु से प्राप्त होता है, तो जो रेशम है वो रेशम के कीट से प्राप्त होता है। तो यहाँ पे दिया गया है रेशम के कीट रेशम के Fibre को बनाते हैं। रेशम प्राप्त करने के लिए रेशम कीटों को पालना, रेशम कीट पालन जिसको हम लोग सेरीकल्चर कहते हैं, कहलाता है। तो एक क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि सेरीकल्चर में किसका पालन होता है, क्या होता है सेरीकल्चर, तो हम लोग बोलेंगे रेशम कीट पालन होता है सेरीकल्चर में।
आगे देख लेते हैं जो रेशम कीट होता है उसका जीवन चक्र कैसे होता है। तो देखिए अभी हम लोगों ने क्या किया कि पालन के बारे में पढ़ा, तो किस तरह से हम लोग उसको पालते हैं, किस तरीके से रेशम बनता है, अब उसका प्रोसेस हम लोग पढ़ेंगे। तो देखिए यहाँ पे है कि जो मादा रेशम कीट होती है वो अंडे देती है, जिससे लार्वा निकलते हैं। तो जो लार्वा होते हैं वो अंडे से निकलते हैं। पहला प्रोसेस होता है कि जो अंडा है, अंडा के बाद क्या बना, लार्वा बना है, लार्वा। इस प्रकार हम लोग याद रखेंगे। जो कैटरपिलर इल्ली या रेशम कीट कहलाते हैं। अब जो लार्वा होते हैं उनको हम लोग कैटरपिलर भी बोलते हैं, इल्ली भी बोलते हैं और रेशम कीट भी बोलते हैं। ये आकार में वृद्धि करते हैं और जब ये कैटरपिलर अपने जीवन की अगली अवस्था में प्रवेश करते हैं, करने के लिए तैयार होते हैं, तो यह प्यूपा, जिसको कोशित भी बोलते हैं, कहलाता है। तो लार्वा से क्या बना, प्यूपा बना है, प्यूपा, प्यूपा बना है, जिसको हम लोग कोशित भी बोलते हैं। आगे पढ़ लेते हैं। तो देखिए जो प्यूपा होता है वो अपने इर्द गिर्द एक जाल बुन लेता है। यह जाल उसे अपने स्थान पे बने रहने में सहायता करता है। तो जो आपका प्यूपा होता है, सपोज करते हैं अगर ये रेशम का कीट है, तो वो क्या करता है, अपने आसपास क्या करता है, जाल बना लेता है। कुछ इस प्रकार से जाल बनाता है, आठ के आकार का, कुछ इस प्रकार से जाल बनाता है, आठ के आकार में ये बना लेता है। तो पढ़ लेते हैं। फिर यह अंग्रेजी संख्या के आठ के रूप में अपने सिर को एक सिरे से दूसरे सिरे तक ले जाता है। सिर की इस गति के समय कैटरपिलर पतले तार के रूप में प्रोटीन से बना एक पदार्थ स्रावित करता है, जो कठोर होकर सूख कर रेशम रेशम का रेशा बन जाता है। तो देखिए जो कैटरपिलर है अपने आप को स्थिर रखने के लिए, अपने आप को जमाए रखने के लिए अपने सिर को आठ के आकार में घुमाता है और उसके सिर से जो उसका मुख होता है उससे कुछ प्रोटीनीय सबस्टेंस निकलते हैं और जो कि सूख करके बाद में रेशम बन जाते हैं। तो क्या हम बोल सकते हैं जो रेशम है वो प्रोटीन का बना हुआ है, ये बोल सकते हैं हम लोग। तो आगे देख लेते हैं। आगे हमारा है जल्द ही कैटरपिलर स्वयं को पूरी तरह से रेशम के रेशों में ढक लेता है और प्यूपा बन जाता है। तो जो कैटरपिलर था वो क्या कर रहा है, अपने आप को पूरी तरह से ढक ले रहा है और उसी को हम लोग बोल रहे हैं प्यूपा। आगे है कि यह आवरण कोकून कहलाता है। तो जब जो प्यूपा है जब वो अपने ऊपर ढक ले रहा है, यहाँ जो फिगर हमारा है, जब ये अपने ऊपर आठ के आकार का बना ले रहा है तो इसी को क्या बोलते हैं, कोकून बोलते हैं। अब आपसे क्वेश्चन पूछेगा जो रेशम होता है वो किससे प्राप्त होता है, तो हम लोग ये नहीं बोलेंगे कि प्यूपा से प्राप्त होता है, हम लोग बोलेंगे कोकून से प्राप्त होता है। आगे देख लेते हैं, कीट का इसके आगे का विकास कोकून के भीतर होता है। तो जो कीट है अपने ऊपर एक आवरण बना लिया है, उसको हम लोग कोकून बोल रहे हैं। उसके कोकून के अंदर ही क्या होता है, इसका डेवलपमेंट होता है। रेशम के रेशों का उपयोग रेशम के वस्त्र बुनने के लिए किया जाता है। अब जो रेशम हमें प्राप्त हुआ है उससे हम लोग क्या बनाएंगे, रेशम के वस्त्र बनाएंगे। अब एक है यहाँ पे फैक्ट है कि क्या आप जानते हैं भेड़ों की संख्या की दृष्टि से चीन जो है और ऑस्ट्रेलिया के बाद भारत विश्व का तीसरा स्थान है। तो पहले स्थान पे कौन है, चाइना है, दूसरे स्थान पे आपका ऑस्ट्रेलिया और तीसरे स्थान पे भारत है। तो भारत का जो रैंक है वो थर्ड है।
याद रखेंगे, यद्यपि न्यूजीलैंड की भेड़ों से सबसे अच्छी ऊन प्राप्त होती है, तो अगर बात करें सब वर्ल्ड में सबसे अच्छी ऊन कहाँ से प्राप्त होती है तो वो हम लोग बोलेंगे न्यूजीलैंड से प्राप्त होती है। और जो भारत है वो थर्ड स्थान पे है रेशम उत्पादन में, फर्स्ट स्थान पे आपका चाइना है। इतना हमें याद करना है। आगे देख लेते हैं, देखिए यहाँ पे दिया गया है फिगर, यहाँ पे नर एक जो है कीट है, रेशम कीट, और एक मादा है, ये अंडे देती है मादा, और उसके क्या होता है, जो सहतूत की पत्ती पे अंडे हैं। अच्छा देखिए जिसका पालन होता है ना वो सहतूत की पत्ती पे होता है, तो सहतूत की पत्ती को खाकर ही ये अपना डेवलपमेंट करते हैं, तो उससे बनता है रेशम कीट। रेशम कीट देखिए कोकून से अपने चारों तरफ घेर लिया है और कोकून के अंदर ही क्या होता है, इसका विकास होता है। तो यह इसका एक जीवन चक्र दिखाया गया है। आगे देख लेते हैं रेशम उत्पादन में चीन विश्व में पहले स्थान पर, जिसको हम लोग पढ़ लिए हैं। तो सबसे पहले जानते हैं, सबसे पहले जो रेशम उत्पादन हुआ था चीन में ही हुआ था, और चीन इसको कई सालों तक सीक्रेट रखा हुआ था कि इसका उत्पादन कैसे होता है। वो अपने पास इस चीज को सीक्रेट रखा हुआ था, किसी को पता ही नहीं था कि इसका उत्पादन कैसे होता है। आगे देख लेते हैं टसर रेशम, मूंगा रेशम, कोसा रेशम तथा अन्य प्रकार के रेशम विभिन्न किस्म के रेशम कीटों द्वारा काटे गए कोकूनों से प्राप्त होते हैं। तो टसर रेशम देखिए एक ये एग्जाम्पल है, एक मूंगा रेशम हो गया, एक कोसा रेशम हो गया। ये जो एग्जाम्पल है आपके एनसीईआरटी में दिए गए हैं तो इंपॉर्टेंट है, ये अलग अलग किस्म के रेशम कीटों से प्राप्त होते हैं। आगे देखा है एक जंतु जिसे विकुना कहते हैं से भी ऊन प्राप्त होती है। तो यहाँ पे एक फैक्ट है कि अभी हम लोगों ने लामा के बारे में पढ़ा, एल्पेका के बारे में पढ़ा, उसके बाद ऊंट के बारे में, बकरी के बारे में, भेड़ के बारे में पढ़ा। ये जंतु थे, लेकिन हम लोगों ने बीकुना के बारे में नहीं पढ़ा था। तो बीकुना जो होता है उससे भी क्या होता है, ऊन प्राप्त होता है। तो जितने भी एग्जाम्पल हैं उनको हमें याद रखना है कि जितने मैंने आपको एग्जाम्पल बताया उनका नाम जरूर याद रखना है कि किन किन चीजों से ऊन प्राप्त होता है। अब देख लेते हैं क्वेश्चन को। यहाँ पे दिया गया निम्नलिखित में से किस किससे ऊन प्राप्त नहीं होता है। तो पहला ऑप्शन है याक, दूसरा है ऊंट, तीसरा है बकरी और चौथा है घने बालों वाला कुत्ता। तो आज के सेशन में मैंने आपको क्या पढ़ाया, याक के बारे में पढ़ाया, ऊंट के बारे में पढ़ाया, बकरी के बारे में पढ़ाया, लेकिन क्या मैंने आपको घने बालों वाले कुत्ता के बारे में पढ़ाया था? नहीं पढ़ाया था, इसलिए जो ऑप्शन नंबर घ है वो सही हो जाएगा। जो कुत्ता होता है उसके बाल भले ही घने होते हैं, लेकिन उससे हमें किसी भी प्रकार का ऊन प्राप्त नहीं होता है। आगे बढ़ा है मैच ऑफ द फॉलोइंग, देख लेते हैं मिलान करने के लिए। तो यहाँ पे कॉलम ए को कॉलम बी से मिलाना है। तो देखिए जो अभिमार्जन होता है उसका मतलब आप समझ गए होंगे। अभिमार्जन मतलब होता है सफाई करना। इसका मतलब जितने भी अनवांटेड मटेरियल जो भेड़ों के बालों में चिपके हुए हैं, गंदगी जो है उसको साफ करना। तो देख लेते हैं यहाँ पे कहाँ पे, यहाँ पे है काटी गई ऊन की सफाई, जो लास्ट ऑप्शन है उससे हम लोग मैच करेंगे। दूसरा है सहतूत की पत्तियां। तो जो सहतूत की पत्तियां थी उसको रेशम के कीट खा रहे थे भोजन के रूप में, तो इसको हम लोग इससे मैच कर देंगे। और आपका याक है तो याक कैसा है, एक एनिमल है जो कि आपको ऊन देता है, तो देख लेते हैं ऊन देने वाला जंतु, इससे मैच कर लेते हैं। और जो कोकून होता है, कोकून से हम लोग को रेशम Fibre प्राप्त होता है, तो ये हम लोग पहले से मिला लेते हैं। देखिए ये जो आपका घ वाला ऑप्शन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपसे पूछेगा, एक साल क्वेश्चन पूछा गया था कि रेशम किससे प्राप्त होता है, तो उसमें था लार्वा से, कैटरपिलर से, कोकून से और प्यूपा से। तो उसका आंसर आप लोग गलती से प्यूपा कर सकते हो, लेकिन जो आंसर होगा वो कोकून होगा, हमें याद रखना है। तो फ्रेंड्स ये तो थी आज की वीडियो। I hope कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। चलिए मिलते हैं फिर किसी वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।